एक्सलेंसीज हमारे करीबी सहयोग को और व्यपक बनाने के लिए मैं कुछ सुझाव आपके सामने रखना चाहूंगा पहला है स्पेस के ख्षेत्र में सहयोग हम ब्रिक्स सैटेलाइट कॉंस्टेलेशन पर पहले से काम कर रहे हैं एक कदम आगे बढ़ाती हुए हम ब्रिक्स स्पेस एक्स्प्लोरेशन कॉंसोरियम बनाने पर विचार कर सकते हैं इसके अंतरगत हम स्पेस रिसर्च वेधर मॉनिटरिंग जैसे जेट खेत्रों में ग्लोबल गुड के लिए काम कर सकते हैं मेरा दूसरा सुझाव है शिक्षा स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नोलोजी में सयोग कि ब्रिक्स को एक फ्यूचर रेडी और रेलेशन बनाने के लिए हमें अपनी सुसाइटीज को फ्यूचर रेडी बनाना होगा कि इसमें टेक्नोलोजी की एहम भूमिक रहेगी भारत में हमने दूर सुदूर तथा ग्रामिन छेत्रों के बच्चों और उनके तक शिक्षा पहुचाने के लिए दिख्षा याने डिजिटल इंफ्रासेक्टर फर नॉलेज शेरिंग प्लेटफर्म बनाया है साथी स्कूल के विद्यार्थियों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए हमने देश भर में दस हजार अटल ठिंकरिंग लेप्स बनाये हैं वासा समंधी बादाओं को हटाने के लिए भारत में कि AI बेज लेंग्वेज प्लेटफर्म भाशनी का इस्तिमाल किया जा रहा है कि वेक्सिनेशन के लिए कोविन प्लेटफर्म बनाया गया है डिजिटल पपलिक इंफ्रसेक्टर यानि इंडिया स्टेक के माध्यम से पब्लीक सर्विस डिलिवरी को रिवलुशनराइज किया जा रहा है विवित्ता भारत के एक बहुत बड़ी ताकत है भारत में किसी समस्या का हल इस विवित्ता की कसोटी से निकल कर आता है इसलिए ये solutions विश्व के किसी भी कौने में आसानी से लागू हो सकते हैं इस सदर्व में भारत में विक्सित इन सभी platforms को Brics Partners के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी मेरा तूसरा सुजाव है कि एक दूसरे की की ताकतों की पहचान करने के लिए हम मिलकर स्कील मेपिंग पर कर सकते हैं इसके माध्यम से हम विकास यात्रा में एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं मेरा चौता सुजाव है बिग कैट्स के समंद में ब्रिक्स के पांचों देशों में बड़ी संख्या में विभीन प्रजातियों के बिग कैट्स पाए जाते हैं इंटरनेशनल बिग कैट अलाइंस के अंतरगत हम इनके समरक्षन के लिए साजह प्रयास कर सकते हैं मेरा पांचवा सुजाव है ट्रेडिशनल मेडिसिन को लेकर हम सभी देशों में ट्रेडिशनल मेडिसिन का इको सिस्टिम है क्या हम मिलकर ट्रेडिशनल मेडिसिन की रिपोजेटरी बना सकते हैं